प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे प्लेटो को फांसीवाद का जनक क्यों माना जाता है। जैसा कि हमने यहाँ नोट किया है, प्लेटो फांसीवाद का जनक, lecture number forty seven. Dear students, आगे चलकर जब आप फांसीवादी विचारधारा और नाजीवादी विचारधारा को समझेंगे तो यहाँ प्लेटो को ही प्रथम फांसीवादी क्यों कहा गया है, अगर ये बात समझ जाएंगे तो फिर मुसोलिनी की विचारधारा फांसीवाद को समझने में भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। वैसे मैं फांसीवाद और नाजीवाद के ऊपर अलग से लेक्चर अपलोड करूंगा, कब? जबकि मैं राजनीतिक विचारधाराएं समझाऊंगा। ठीक है बेटा, तो नोट करें आप, प्लेटो जो कि राजनीति दर्शन के, राजनीतिक सिद्धांत के जनक कहलाते हैं, कौन? प्लेटो। इन प्लेटो को ही फांसीवाद का जनक भी माना जाता है, फांसीवाद का पिता भी माना जाता है। कुछ विद्यार्थियों को यहाँ ये भ्रम रहता है कि प्लेटो को प्रथम फांसीवादी क्यों कहा गया है, इसका कारण क्या है, ये सब बातें मैं आज आपको समझाऊंगा। यस बेटा, चलिए <clears throat> सबसे पहले आपको ये डायग्राम समझना है, उसके बाद में प्लेटो को फांसीवाद का जनक, संस्थापक, पिता क्यों माना जाता है, इसके कारण बताएंगे। ठीक है बेटा। आदर्श राज्य, उपादर्श राज्य, क्या मतलब है बेटा? प्लेटो ने अपनी रचना रिपब्लिक, रिपब्लिक का हिंदी अर्थ क्या है? यस, आदर्श नगर राज्य व्यवस्था। अपनी रचना रिपब्लिक में आदर्श राज्य का उल्लेख किया है और आदर्श राज्य के अंतर्गत दार्शनिक राजा के हाथ में सत्ता होगी, दार्शनिक राजा शासन का संचालन करेगा। तो प्लेटो को प्रथम फांसीवादी जो कहा गया है वो रिपब्लिक में प्लेटो ने जिस आदर्श राज्य का उल्लेख किया है और इस आदर्श राज्य में जो दार्शनिक राजा शासन का संचालन करेगा, जिस दार्शनिक राजा के हाथों में संपूर्ण सत्ता होगी, इस दार्शनिक राजा के ऊपर किसी भी रूप में कानून का, संविधान का कोई प्रतिबंध नहीं होगा। ये दार्शनिक राजा जनता के प्रति भी उत्तरदायी नहीं होगा। यह दार्शनिक राजा ही संपूर्ण रूप में सभी प्रकार की शक्तियों का प्रयोग करेगा। तो ये जो सारी बातें प्लेटो ने अपनी रचना रिपब्लिक में दार्शनिक राजा के बारे में कही हैं, ये फांसीवाद से मिलती जुलती हैं, इसलिए प्लेटो को यस फांसीवाद का जनक कहा जाता है। तो फांसीवाद का जनक आदर्श राज्य के अंतर्गत उन्होंने जिस दार्शनिक राजा का उल्लेख किया, इसके आधार पर कहा गया है। क्यों, ये सब बातें एक एक समझाएंगे। इसके बाद में उपादर्श राज्य, प्लेटो ने अपनी अंतिम रचना द लॉज वृद्धावस्था में लिखी गई थी लॉज तो, और रिपब्लिक जवानी में लिखी गई रचना है। तो वृद्धावस्था में इन्होंने अपनी रचना लिखी द लॉज, और लॉज के अंतर्गत इन्होंने कहा कि भाई दार्शनिक राजा लाएँ कहाँ से, ऐसा दार्शनिक राजा हम प्रशिक्षित कर ही नहीं सकते। इसलिए प्लेटो ने सामने कह दिया कि इस दार्शनिक राजा को तो हम तैयार नहीं कर सकते, लेकिन इस दार्शनिक राजा को कानून का रूप दे दिया जाए। इसलिए प्लेटो ने अपने उप आदर्श राज्य में कानून के शासन की बात की, कानून की प्रतिष्ठा को स्वीकार किया, कानून के शासन को स्वीकार किया, कानून की सर्वोपरिता को क्या, कानून की सर्वोपरिता को स्वीकार किया। और जहां प्लेटो अपनी बात समाप्त करता है कानून के शासन पर, वहीं से प्लेटो का शिष्य अरस्तु अपनी बात की शुरुआत करता है। मतलब अरस्तु ने अपनी रचना जो पॉलिटिक्स लिखी है, उस पॉलिटिक्स की शुरुआत, यस, प्लेटो ने जो अपनी बात लॉज के अंतर्गत समाप्त की है वहीं से अरस्तु शुरू कर देता है, क्योंकि अरस्तु प्रारंभ में ही अपनी रचना पॉलिटिक्स में कानून की सत्ता को, कानून की सर्वोच्चता को स्वीकार कर लेता है, कानून के शासन को स्वीकार कर लेता है। ये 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 दोनों बातें आपको ध्यान रखना निहायत जरूरी है। ठीक है बेटा, चलो अब आगे बढ़ते हैं। बेटा एक विद्वान है क्रॉसमैन, नोट करो आप, एक विद्वान है क्रॉसमैन। क्रॉसमैन कहते हैं कि प्लेटो का समाधान है प्रबुद्ध निरंकुशता, बुद्धि की निरंकुशता, बुद्धिमान व्यक्ति का शासन, बुद्धिमान राजा का शासन, बुद्धिमान राजा के हाथ में सारी सत्ता होगी। इसे एक प्रकार से सर्वाधिकारवादी राजा कहा जा सकता है प्लेटो के दार्शनिक राजा को। तो प्रबुद्ध मतलब बुद्धि, प्रबुद्ध निरंकुशता, और प्लेटो को इतिहास में प्रथम फासिस्ट कहा गया है। आप जरा देखिएगा, क्रॉसमैन कह रहे हैं कि प्लेटो का समाधान ये है कि प्रबुद्ध निरंकुशता मतलब बुद्धिमान व्यक्ति का शासन होना चाहिए, अर्थात दार्शनिक राजा का शासन होना चाहिए, और दार्शनिक राजा के ऊपर किसी भी रूप में कानून और संविधान का कोई प्रतिबंध नहीं होगा, और ये दार्शनिक राजा जनता के प्रति भी उत्तरदायी नहीं होगा, यह अपने विवेक से जो इसे उचित लगेगा वो निर्णय लेगा। प्लेटो को इतिहास में प्रथम फासिस्ट कहा गया है, ये क्रॉसमैन कह रहे हैं बात। इसके बाद में कुछ विद्वान हैं जिन्होंने कि जो है प्लेटो को प्रथम फांसीवादी कहा है। ये कंपटीशन में अक्सर पूछ लिया जाता है, तो इन सभी विद्वानों के नाम आपको याद रखने हैं जिन्होंने कि प्लेटो को प्रथम फांसीवादी की संज्ञा दी है। उन विद्वानों में सबसे महत्वपूर्ण है Karl Popper, Popper, Karl Popper, Grossman, Russell, Alfred Hornel. ये ऐसे विद्वान हैं जिन्होंने प्लेटो को प्रथम फांसीवादी, प्लेटो को प्रथम फांसीवादी या सर्वसत्तावादी की संज्ञा दी है। सर्वसत्तावादी, सभी प्रकार के अधिकार प्लेटो ने अपनी दार्शनिक राजा को सौंपे थे। फांसीवाद में भी एक नेता के हाथ में सारी सत्ता होती है, तो ये समानताएं हैं, इसलिए प्लेटो को प्रथम फांसीवाद की संज्ञा दी जाती है। प्लेटो को प्रथम सर्वसत्ताधिकारवादी की संज्ञा दी जाती है। अब इसको हम समझेंगे। सबसे पहले तो ये कि आखिर फांसीवाद होता ही क्या है। अब आप यहाँ पर प्रश्न भी कर सकते हैं कि सर हम तो यही नहीं समझे कि फांसीवाद है ही क्या। जब फांसीवाद नहीं समझेंगे तो हम कैसे कह देंगे कि प्लेटो फांसीवाद का जनक है। समझें, प्लेटो जो फांसीवाद है, वास्तव में देखा जाए तो फांसीवादी विचारधारा का जो जन्म होता है वो फर्स्ट वर्ल्ड वार, प्रथम विश्व युद्ध के बाद होता है। ठीक है, याद रखना है। और फांसीवादी विचारधारा के जो प्रवर्तक हैं वो इटली का अधिनायक अधिनायक मुसोलिनी है। ये नोट करना है आपको, इटली का अधिनायक मुसोलिनी। अब आप यहाँ पूछ सकते हैं ये तो फांसी था, तो नाजीवाद का प्रवर्तक कौन है? आप यहाँ नोट करेंगे, नाजीवाद के प्रवर्तक जर्मनी के अधिनायक, जर्मनी के अधिनायक हिटलर हैं। ठीक है, अब यहाँ ये दोनों जाना जरूरी है। तो इसके प्रवर्तक इटली के अधिनायक मुसोलिनी हैं, जबकि नाजीवाद के प्रवर्तक जर्मनी के अधिनायक, यस, जर्मनी के अधिनायक हिटलर हैं। ये आपको नोट करना है। अब आखिर ये है क्या? तो इसकी उत्पत्ति, फांसीवाद की उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द फांसियों से हुई है। लैटिन भाषा के शब्द फांसियों से हुई है और फांसियों का अर्थ है लकड़ी का गट्ठर, लकड़ी का गट्ठर, गोल गोल गट्ठर, सबको एक जगह कस करके बांधना, लकड़ी का गट्ठर। अतः फांसीवाद एक ऐसी विचारधारा है जिसमें राज्य या राष्ट्र सर्वोपरि साध्य है और व्यक्ति इस सर्वोपरि साध्य की प्राप्ति का साधन है। मूल बात यह है कि जो फांसीवाद है इसके अंतर्गत राज्य को, राष्ट्र को सर्वोपरि साध्य माना जाता है, जबकि व्यक्ति को उस साध्य की, क्या, किसके साध्य की, राज्य या राष्ट्र जो सर्वोपरि साध्य है, इस साध्य की प्राप्ति का साधन व्यक्ति को माना है। मतलब फांसीवादी विचारधारा के अंतर्गत व्यक्ति को एक उपकरण बना दिया जाता है, एक पुर्जा बना दिया जाता है, एक साधन बना दिया जाता है, जबकि राज्य या राष्ट्र अपने आप में साध्य होता है। कहने का मतलब ये है कि राज्य राष्ट्र अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए व्यक्ति का एक उपकरण के रूप में इस्तेमाल करेगा। यहाँ पर जो नेता होगा, यहाँ पर जो नेता होगा, जो लीडर होगा, जो शासक होगा, उसके पास संपूर्ण शक्तियां होंगी और वह उन शक्तियों का किसी भी रूप में प्रयोग कर सकता है, उसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं होगा। अब प्लेटो के दार्शनिक राजा पर भी कोई प्रतिबंध नहीं है और इटली का जो अधिनायक मुसोलिनी है, इसके ऊपर भी कोई प्रतिबंध नहीं है। इसलिए इन दोनों में समानता रे समानता होने के कारण प्लेटो को प्रथम फांसीवादी कहा जाता है। और समझेंगे आगे, फांसीवाद की कुछ मान्यताएँ होती हैं और ये मान्यताएँ अगर प्लेटो के दर्शन में भी मिलती हैं तो इसका मतलब प्लेटो फांसीवाद का जनक है। समझें, फांसीवाद की मान्यताओं में सबसे पहला है उग्र राष्ट्रवाद की बात करता है ये। दूसरा है व्यक्तिगत स्वतंत्रता का विरोध करता है ये, व्यक्ति को किसी भी रूप में स्वतंत्रता नहीं दी जाएगी। और मुसोलिनी ने कोई स्वतंत्रता भी नहीं दी थी लोगों को। और इसके बाद में लोकतंत्र का ये विरोधी है, कौन? फांसीवाद। उदारवाद का भी विरोधी है, उदारवाद का केंद्र बिंदु व्यक्ति की स्वतंत्रता होती है, तो फांसीवाद में व्यक्ति की स्वतंत्रता को स्वीकार नहीं किया जाता है। बुद्धिवाद का भी विरोधी है, ये व्यक्ति की भावनाओं के ऊपर बल देता है। मतलब जैसा कि मुसोलिनी स्वामी ने कहा था कि लोगों को भेड़ चाल चलाया जा सकता है बशर्ते कि उनको कोई चलाने वाला हो। क्यों? क्योंकि लोग भावनाओं में बहुत जल्दी बहते हैं, लोग भावुक होते हैं। तो फांसीवाद वास्तविक रूप में देखा जाए तो भावना के ऊपर बल देता है और बुद्धि का विरोध करता है। इसका कहना है कि व्यक्ति बुद्धि के आधार पर कार्य नहीं करता है बल्कि भावनाओं के आधार पर काम करता है। और हिंसा व शक्ति में विश्वास करता है ये, और इसी के साथ में एक नेता के शासन की बात करता है। अब इन मान्यताओं में से देखेंगे कि क्या प्लेटो के आदर्श राज्य में भी कोई ऐसी बात मिलती है? हाँ, मिलती है। एक तो ये मिलती है लोकतंत्र का विरोध। प्लेटो ने लोकतंत्र को सबसे घटिया किस्म की शासन प्रणाली कहा था, तो इसका मतलब ये फांसीवाद की मान्यता प्लेटो में मिल रही है। अगला बुद्धिवाद की बात आती है तो बुद्धि का तो समर्थन करता है प्लेटो, लेकिन एक नेता का शासन तो एक नेता के शासन को जो है प्लेटो ने भी स्वीकार किया है। और इस नेता के ऊपर किसी भी रूप में, प्लेटो के दार्शनिक राजा के ऊपर किसी भी रूप में विवेक और संविधान का कोई प्रतिबंध नहीं होगा, जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होगा। और जो ये फांसीवाद के अंतर्गत है अधिनायक, ये भी जो है किसी भी रूप में कि जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होगा, इसके ऊपर जो है कानून का, संविधान का कोई प्रतिबंध नहीं होगा। तो ये कुछ मान्यताएँ ऐसी हैं जो कि प्लेटो के आदर्श राज्य में भी मिलती हैं। इसलिए कहा जा सकता है, क्या कहा जा सकता है कि प्लेटो जो है फांसीवाद का जनक है। प्लेटो की विचारधारा में अनेक तत्व मिलते हैं, इसी कारण इसी कारण प्लेटो को प्रथम फांसीवादी कहा जाता है। क्या लिखा हमने यहाँ? प्लेटो की विचारधारा में अनेक तत्व मिलते हैं, इसी कारण प्लेटो को प्रथम फांसीवादी कहा जाता है। मतलब प्लेटो ने अपनी रचना रिपब्लिक आदर्श राज्य में जिस दार्शनिक राजा की बात की है जिसके ऊपर कानून और संविधान का कोई प्रतिबंध नहीं होगा, जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होगा। ये अपने दिमाग से जो इसको अच्छा लगेगा वो आदेश देगा, इसके ऊपर कोई प्रतिबंध नहीं होगा। तो यहाँ पर फांसीवाद के अंतर्गत भी जो एक नेता का शासन होता है, कुछ कुछ लक्षण इस जैसे ही मिलते हैं। इसलिए वास्तव में प्लेटो की विचारधारा में कुछ तत्व मिल जाते हैं, इसी कारण प्लेटो को प्रथम फांसीवादी कहा जाता है, प्रथम फांसीवादी कहा जाता है। अब इसको समझेंगे, दो पार्टों के रूप में लेकर के चलेंगे हम। पहला पार्ट लेंगे प्लेटो और फांसीवाद में समानताएं, मतलब प्लेटो के विचारों में और फांसीवाद के विचारों में कौन सी समानताएं हैं जिसके आधार पर ये कहेंगे कि प्लेटो वास्तव में फांसीवाद का जनक है। और इसके बाद हम दूसरा पार्ट लेंगे दोनों में अंतर, दोनों में अंतर मतलब जो है प्लेटो और फांसीवाद में अंतर क्या है, जिस आधार पर हम ये कहेंगे कि नहीं नहीं प्लेटो को जो प्रथम फांसीवाद का जनक कहा जाता है ये ठीक नहीं है, उचित नहीं है, गलत है। चलो नंबर एक, प्लेटो और फांसीवाद में समानताएं। पहली समानता है लोकतंत्र विरोधी। बेटा डेफिनेटली कहा जा सकता है कि फांसीवाद तो लोकतंत्र का विरोध करता ही करता है, हमने आपको बता दिया लोकतंत्र विरोधी, लेकिन प्लेटो भी लोकतंत्र का विरोधी है। प्लेटो ने तो लोकतंत्र को सबसे निकृष्ट, सबसे घटिया किस्म की शासन प्रणाली बताया था। क्यों बताया था? क्योंकि प्लेटो के गुरु सुकरात को, प्लेटो के गुरु सुकरात को, प्लेटो और जो है सुकरात दोनों ही एथेंस के जन्मजात नागरिक हैं। तो सुकरात को जब मृत्युदंड दिया गया उस समय वहाँ लोकतंत्र शासन प्रणाली थी, इसलिए प्लेटो ने जो है लोकतंत्र को सबसे घटिया शासन प्रणाली बताया और लोकतंत्र का विरोध किया। तो दोनों ने लोकतंत्र का विरोध किया है, समानताएं हैं, अतः इस आधार पर कहा जा सकता है कि प्लेटो प्रथम फांसीवादी है। दूसरी समानता है व्यक्ति के संबंध में समान दृष्टिकोण। क्या समान दृष्टिकोण व्यक्ति के संबंध में? कि वास्तविक रूप में देखा जाए तो व्यक्ति को ये दोनों के दोनों, प्लेटो भी व्यक्ति को साधन मानता है और फांसीवादी विचारधारा भी व्यक्ति को साधन मानता है, और राज्य को ये दोनों साध्य मानते हैं। मतलब राज्य को, राष्ट्र को, प्लेटो ने नगर राज्य को, आज राष्ट्र राज्य, तो दोनों के दोनों राज्य को, राष्ट्र को क्या मानते हैं? साध्य मानते हैं, जबकि दोनों व्यक्ति को साधन मानते हैं। ये आपको नोट कर लेना है। तो इस आधार पर भी ये कहा जा सकता है कि व्यक्ति के संबंध में दोनों का समान दृष्टिकोण है, और इसकी चर्चा पहले प्लेटो ने की थी, इसलिए प्लेटो को फांसीवाद का जनक माना जाता है, क्योंकि प्लेटो ने ही सबसे पहले ये बात स्पष्ट कर दी थी कि व्यक्ति तो राज्य का एक अंग मात्र है, जो साध्य है वो तो नगर राज्य है, उस समय नगर राज्य हुआ करते थे, सिटी स्टेट नगर राज्य है, और व्यक्ति उसका एक उपकरण, एक साधन मात्र है। दो समानता। तीसरा क्या है बेटा? नेता की अधिनायक शाही। बेटा प्लेटो ने अपनी रचना रिपब्लिक में जिस आदर्श राज्य का उल्लेख किया है, इस आदर्श राज्य का जो शासक होगा वो दार्शनिक राजा होगा। दार्शनिक राजा शासन का संचालन करेगा, इसके हाथों में संपूर्ण सत्ता होगी, ये किसी भी रूप में जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होगा, इसके ऊपर कानून और संविधान का कोई प्रतिबंध नहीं होगा। एक तो ये बात होगी प्लेटो की। अब प्लेटो का नेता तो ऐसा है, लेकिन वास्तविक रूप में फांसीवादी विचारधारा के अंतर्गत भी जो नेता होता है उसके ऊपर कोई कानून और संविधान नहीं होता है और जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होता है। अतः ये कहा जा सकता है कि दोनों के अंतर्गत नेता की अधिनायकशाही है, दोनों में नेता की तानाशाही है, दोनों के अंतर्गत नेताओं के हाथों में, शासक के हाथों में संपूर्ण सत्ता होती है। इसलिए इस आधार पर भी जो है प्लेटो को प्रथम फांसीवादी कहा जा सकता है। चौथी समानता है राज्य की सर्वोपरिता। राज्य की सर्वोपरिता, राज्य की सर्वोप, नोट करेंगे, राज्य की सर्वोपरिता। प्लेटो राज्य को सर्वोपरि मानता है और फांसीवादी विचारधारा भी राज्य को सर्वोपरि मानता है और व्यक्ति को राज्य का अंग मात्र मानते हैं। अतः इस आधार पर भी प्लेटो को प्रथम फांसीवादी कहा जा सकता है, क्योंकि दोनों में ये समानता हो गई। बेटा पांचवा है मनुष्यों की असमानता। यस, मनुष्य की असमानता। प्लेटो ने भी मनुष्य की असमानता की बात की है और फांसीवाद ने भी मनुष्य की असमानता की बात की है। प्लेटो ने वास्तविक रूप में तीन प्रकार के वर्ग बताए हैं, दार्शनिक शासक वर्ग, सैनिक वर्ग, उत्पादक वर्ग। ठीक है, इसी ही प्रकार से फांसीवादी विचारधारा भी कहती है कि बुद्धि तो केवल कुछ लोगों में होती है, बाकी ज़्यादातर लोग भावनाओं के सहारे जीवन जीते हैं। और छठा है शिक्षा। शिक्षा प्लेटो ने भी राजनियंत्रित शिक्षा की बात की है और फांसीवाद भी राजनियंत्रित शिक्षा की बात करता है। इसका मतलब दोनों ही राजनियंत्रित शिक्षा की बात करते हैं। अतः इस आधार पर यह कहा जा सकता है कि ये बात भी प्लेटो के दर्शन में मिलती है, प्लेटो की रचना रिपब्लिक में मिलती है, इसलिए प्लेटो को प्रथम फांसीवाद की संज्ञा दी जाती है। सातवां समानता है संकुचित दृष्टिकोण। दोनों का दृष्टिकोण संकुचित है। प्लेटो नगर राज्य को सभ्यता का, सभ्यता का सर्वोपरि, क्या सभ्यता का सर्वोपरि लक्ष्य मान बैठा कि भी नगर राज्य ये सभ्यता का सर्वोपरि लक्ष्य है, सर्वोपरि मानक है, सर्वोपरि कसौटी है, सर्वोपरि कसौटी है। तो नगर राज्य को सभ्यता का सर्वोपरि लक्ष्य मान रहा है और जो फांसीवाद है वो राष्ट्रीय राज्य को सभ्यता का सर्वोपरि जो है लक्ष्य मान रहा है। इस आधार पर यह कहा जा सकता है कि इन दोनों का जो दृष्टिकोण है ना वो संकुचित है। वास्तव में देखा जाए तो जब हम ये कहेंगे कि प्लेटो का जो शिष्य है अरस्तु, अरस्तु के समय में ही विशाल साम्राज्य की स्थापना शुरू हो गई थी, जबकि अरस्तु ने भी, अरस्तु ने भी अपने विचार नगर राज्य तक ही सीमित रखे, तो संकुचित दृष्टिकोण था प्लेटो का भी अरस्तु का भी। और राष्ट्रीय राज्य की बात है तो आज राष्ट्र राज्य तक हम सीमित थोड़ी ना है, हम तो विश्व राज्य की बात कर रहे हैं, हमारा सपना विश्व राज्य की प्राप्ति है।
और अंतिम आठवां समानता है कर्तव्य। बेटा प्लेटो ने दार्शनिक शासक वर्ग, सैनिक वर्ग और उत्पादक वर्ग, जो तीन वर्ग बताए, इन तीन वर्गों के कर्तव्यों की बात की है कि तीनों अपना अपना कर्तव्य को पूरा करें, अपने अपने स्वभाव क्षमता के अनुसार अपना अपना काम करेंगे, लेकिन इनको किसी भी रूप में, तीनों ही वर्गों को किसी भी रूप में कोई अधिकार नहीं दिया है। ठीक इसी प्रकार से फासीवादी विचारधारा के अंतर्गत भी व्यक्तियों को किसी भी रूप में कोई अधिकार नहीं दिया है, केवल कर्तव्यों की बात की गई कि लोग अपने कर्तव्यों का पालन करें, उनके पास अधिकार कुछ भी नहीं है। तो व्यक्ति के कर्तव्यों पर ये दोनों बल देते हैं, जबकि ये दोनों मतलब प्लेटो और फांसीवाद अधिकार को स्वीकार नहीं करते हैं। ये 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 मूल बात है, इसको नोट करना है। इस आधार पर भी प्लेटो को फांसीवाद का जनक माना जाता है। पार्ट नंबर टू, इसमें हम प्लेटो और फांसीवाद इन दोनों में अंतर की बात करेंगे कि क्या इन दोनों में अंतर भी है, और इस अंतर के आधार पर यह कहा जा सकता है कि भाई फासिस्टों का दर्शन प्लेटो को नहीं बनाया जा सकता या प्लेटो के दर्शन को फासिस्टों का दर्शन नहीं बनाया जा सकता। ये बात सत्य नहीं है क्योंकि इन दोनों में काफ़ी अंतर है। प्लेटोवाद अलग है, फांसीवाद अलग है। क्या अंतर है नोट करिए, दोनों में अंतर। अंतर की बात तीन विद्वान करते हैं, जीसी फील्ड, वाइल्ड और हेलोवेल। आपसे कमेंट में पूछा जा सकता है। ये तीन विद्वान ऐसे हैं जिन्होंने कि प्लेटोवाद और फांसीवाद में काफ़ी अंतर की बात की और ये कहा कि प्लेटो क्या प्लेटोवाद को फासिस्टों का दर्शन नहीं बनाया जा सकता, फासिस्टों का दर्शन नहीं कहा जा सकता, प्लेटो को प्रथम फांसीवादी नहीं कहा जा सकता। क्या अंतर है? नंबर एक, प्लेटो साक्षात विवेकवाद है जबकि फांसीवाद विवेक विरोधी दर्शन। देखो बेटा समझो, प्लेटो की बात की जाती है, प्लेटोवाद की बात की जाती है तो प्लेटो साक्षात विवेकवाद है। क्यों? क्योंकि प्लेटो ने अपनी रचना रिपब्लिक में जिस आदर्श राज्य की बात की है, इस आदर्श राज्य का जो शासक होगा दार्शनिक राजा होगा, और दार्शनिक राजा वही बनेगा जो कि पचास वर्ष तक प्रशिक्षण प्राप्त करेगा, शिक्षा प्राप्त करेगा, उसके बाद में ही वो दार्शनिक राजा बनेगा और इसके बाद में ये सत्ता का संचालन करेगा। इसका मतलब देखा जाए तो प्लेटो विवेक की बात करता है, बुद्धि की बात करता है, लेकिन फांसीवाद जो है वो विवेक का विरोधी दर्शन है, क्योंकि फांसीवाद ये कहता है कि मनुष्य भावनाओं के सहारे जीवन जीते हैं। स्वयं जो मुसोलिनी मुसोलिनी ने कहा है कि जनता को भेड़ चाल चलाया जा सकता है बशर्ते कि उनको कुछ चलाने वाला हो। इसका मतलब ये मनुष्य को एक प्रकार से भावनात्मक प्राणी मानते हैं, विवेक के ऊपर बल नहीं देते हैं। दोनों में ये डिफरेंस है। अति इस आधार पर कहा जा सकता है कि प्लेटो के ऊपर जो आरोप लगाया गया है कि भाई ये फांसीवादी तो गलत है। दूसरा अंतर है प्लेटो आदर्शवाद है, फांसीवाद यथार्थवाद है। प्लेटो की बात की जाती है तो प्लेटो वास्तविक रूप में देखा जाए तो प्लेटो की रिपब्लिक जिसमें आदर्श राज्य को उल्लेख किया गया है वो वास्तव में एक आदर्शवाद है। एक एक इसमें कल्पना की गई है कि एक दार्शनिक राजा पचास वर्ष तक शिक्षा ग्रहण करेगा और उसके बाद में उसके हाथ में सत्ता सौंपी जाएगी, फिर वो शासन सत्ता का संचालन करेगा। लेकिन जो फांसीवाद है वो यथार्थवाद है। क्यों यथार्थवाद है? क्योंकि वास्तविक रूप में फांसीवाद पहले एक सुदृढ़ राज्य का निर्माण करते हैं, राज्य की स्थापना करते हैं, उसके बाद में अपनी मान्यताएँ देते हैं, अपने विचार देते हैं, इसलिए यथार्थवाद है। तीसरा है प्लेटो संयम पर आधारित है, फांसीवाद दमन पर। यस, प्लेटोवाद की बात की जाती है, प्लेटो तो संयम पर आधारित है। प्लेटो संयम की बात करता है, जबकि फांसीवाद दमन की बात करता है, अत्याचार की बात करता है। चौथा है प्लेटो नैतिकवाद है, फांसीवाद अनैतिकवाद। प्लेटो की बात की जाती है, डेफिनेटली ये राज्य को भी एक नैतिक संस्था मानता है और नैतिकता के दायरे में रहते हुए प्रत्येक वर्ग अपना अपना काम करे, अपने अपने स्वभाव के अनुसार अपना अपना काम करे, कोई किसी के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करेगा। जबकि फांसीवाद एक अनैतिकवाद है। क्यों अनैतिकवाद है? क्योंकि फांसीवाद ये बात स्वीकार करता है कि नेता को किसी भी रूप में कोई भी आदेश देने का अधिकार है और नेता विवेक को भी स्वीकार नहीं करता है। वह किसी भी रूप में किसी प्रकार का कोई आदेश दे सकता है, किसी के प्रति अर्थात जनता के प्रति किसी भी रूप में उत्तरदायी नहीं है। पांचवा है प्लेटो साम्यवाद में विश्वास करता है, जबकि फांसीवाद साम्यवाद विरोधी। यस, प्लेटो डेफिनेटली, प्लेटो का साम्यवाद का सिद्धांत मैंने समझा दिया। प्लेटो तो साम्यवाद में विश्वास करता है। प्लेटो ने साफ कहा है कि दार्शनिक शासक वर्ग और सैनिक वर्ग को परिवार और संपत्ति से अलग रखा जाएगा, है कंचन और कामनी से अलग रखा जाएगा। कंचन मतलब सोना, सोना मतलब संपत्ति, है कामनी मतलब महिला, महिला मतलब परिवार, पत्नी। तो डेफिनेटली ये साम्यवाद की बात करता है। दार्शनिक शासक वर्ग और सैनिक वर्ग को संपत्ति और परिवार से अलग रखता है, उत्पादक वर्ग के ऊपर साम्यवाद का सिद्धांत लागू नहीं होगा। लेकिन जो फांसीवाद है, फांसीवाद है वो साम्यवाद का विरोध करता है, साम्यवाद को किसी भी रूप में स्वीकार नहीं करता है। छठा है बेटा प्लेटो शांतिवादी है, फांसीवाद युद्धवादी है। प्लेटो डेफिनेटली, प्लेटो की जो विचारधारा है वो शांतिवादी है। वह आंतरिक और बाहरी क्षेत्र में शांति की बात करता है, युद्ध को किसी भी रूप में स्वीकार नहीं करता है। जबकि फांसीवाद युद्धवादी है। फांसीवाद का कहना है कि यदि शांति होगी तो इससे विश्व नष्ट हो जाएगा, राष्ट्र नष्ट हो जाएगा। इसीलिए उनका कहना है कि लगातार युद्ध होते रहेंगे तो गंदगी की सफाई होती रहेगी, युद्ध से ही प्रगति होगी, युद्ध से ही विकास होगा, इसलिए युद्ध अति आवश्यक है। फांसीवाद कहता है ये बात। <clears throat> सातवां है प्लेटो का लक्ष्य आत्मनिर्भर नगर राज्य है, जबकि फांसीवाद का लक्ष्य साम्राज्यवाद है। प्लेटो का लक्ष्य डेफिनेटली आत्मनिर्भर नगर राज्य की स्थापना करना है। प्लेटो ने सामने कहा है कि जो सिटी स्टेट होंगे, नगर राज्य होंगे, आत्मनिर्भर होंगे, किसी भी रूप में किसी अन्य पर निर्भर नहीं होंगे। और ये किसी भी रूप में जो है एक जो नगर राज्य होता है वो अपनी सीमा भी सीमित रखेगा, सीमा में ना तो वृद्धि करेगा ना कमी करेगा, जैसा कि मैंने पीछे आपको समझा भी दिया है, ठीक है। लेकिन जो फांसीवाद है, फांसीवाद साम्राज्यवाद का समर्थन करता है, क्योंकि स्वयं मुसोलिनी कहते हैं कि या तो आप अपनी सीमाओं का विस्तार कर लो, मुसोलिनी कहते हैं या तो इटली को अपनी सीमाओं को विस्तार करना चाहिए, या तो इटली को अपनी सीमाओं का विस्तार करना चाहिए, अन्यथा इटली नष्ट हो जाएगा। इसलिए ये जो है साम्राज्यवाद का समर्थन करता है। जैसा कि स्वयं मुसोलिनी ने कहा है, या तो इटली का विस्तार होता रहे अन्यथा इटली नष्ट हो जाएगा, या तो इटली की सीमा का विस्तार होता रहे अन्यथा इटली नष्ट हो जाएगा। इसलिए कहा जा सकता है कि फांसीवाद साम्राज्यवाद का समर्थन करता है। और अंतिम आठवां अंतर है दोनों में, न्याय संबंधी धारणा में अंतर। यस, न्याय संबंधी, जस्टिस संबंधी धारणा में भी दोनों में अंतर है। प्लेटो ने जिस न्याय की बात की है वो ये कहा है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने अपने स्वभाव के अनुसार अपना अपना काम करना चाहिए। तीनों वर्गों को अपने अपने क्षमता के अनुसार अपना अपना काम करना चाहिए। दार्शनिक शासक वर्ग शासन का काम करे, सैनिक वर्ग रक्षा का काम करे, उत्पादक वर्ग उत्पादन का काम करे। तो ये स्वभाव के अनुसार अपना अपना काम करें, इसको जो है प्लेटो ने न्याय कहा है। जबकि फांसीवाद के अंतर्गत न्याय जो है, न्याय को शक्तिशाली का हित मानना है। न्याय शक्तिशाली का हित है, जिसके हाथों में शक्ति है वो जो निर्णय लेगा वही न्याय है। इसलिए फांसीवाद ने न्याय के बारे में कहा है कि न्याय शक्तिशाली का हित है, न्याय शक्तिशाली का हित है। ये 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 बात इसी तरीके से कही है जो कि प्लेटो के न्याय से पहले जो विचारधाराएं प्रचलित थी तीन, हम्म, जिसके अंतर्गत थ्रेसिमेकस और ग्लोकॉन ऐसी बात करते हैं, तो फांसीवाद भी इसी बात की पुनरावृत्ति कर रहा है। ठीक है, और अब निष्कर्ष निकालते हैं। निष्कर्ष निकालने में हम ये कहेंगे कि वास्तव में यदि निष्पक्ष रूप में देखा जाए तो ये बात सत्य है कि प्लेटो के दर्शन में, प्लेटो के दर्शन में इनकी रचना जो रिपब्लिक है उसमें जिस आदर्श राज्य का इन्होंने उल्लेख किया है और उस आदर्श राज्य में जो दार्शनिक राजा शासन का संचालन करेगा, ये तो सत्य है कि उस दार्शनिक राजा के ऊपर किसी भी रूप में विवेक का, किसी भी रूप में विवेक का तो प्रतिबंध होगा, लेकिन कानून और संविधान का कोई प्रतिबंध नहीं होगा, क्योंकि विवेक के अनुसार दार्शनिक राजा निर्णय लेगा, लेकिन कानून का और संविधान का कोई प्रतिबंध नहीं होगा। अब कानून और संविधान का कोई प्रतिबंध नहीं होगा तो इस कारण ये कहा जा सकता है कि भाई प्लेटो वास्तविक रूप में फांसीवाद के समर्थक है, फांसीवाद के जनक माने जा सकते हैं। लेकिन प्लेटो ने ही ये बात स्वीकार की है क्या कि जो दार्शनिक राजा होगा, इस दार्शनिक राजा के ऊपर प्लेटो ने चार प्रतिबंधों की बात की है। पीछे मैंने आपको ये सब बातें समझा भी दी हैं। प्लेटो के आदर्श राज्य में, या हम ये कहेंगे कि दार्शनिक राजा का जो सिद्धांत मैंने आपको समझाया है, उस दार्शनिक राजा के सिद्धांत में दार्शनिक राजा के ऊपर चार प्रतिबंधों की बात को प्लेटो स्वीकार करता है। इसलिए कहा जा सकता है कि प्लेटो का दार्शनिक राजा अमर्यादित नहीं है, बल्कि मर्यादित है, उसके ऊपर प्रतिबंध है, नियंत्रण है।
तो इस आधार पर यह कहा जा सकता है कि प्लेटो का जो दार्शनिक राजा है वह वास्तविक रूप में फांसीवाद के अंतर्गत जो नेता होगा उस नेता में और प्लेटो के दार्शनिक राजा में समानता नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि प्लेटो का जो दार्शनिक राजा है वह हमेशा विवेक से ही निर्णय लेगा और प्लेटो का जो दार्शनिक राजा है उसे 50 वर्ष तक शिक्षा दी जाएगी, उसके बाद में वो दार्शनिक राजा बनता है। लेकिन फांसीवाद के अंतर्गत जो नेता होगा उस नेता के लिए इस तरह के प्रशिक्षण की कोई आवश्यकता नहीं है। और यहाँ फांसीवाद के अंतर्गत जो नेता होता है वह विवेक को स्वीकार नहीं करता है, बल्कि भावनाओं के ऊपर बल देता है। अतः इस कारण निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है, कहा जा सकता है कि प्लेटो के दर्शन को फासिस्टों का दर्शन नहीं बनाया जा सकता। नोट करेंगे, प्लेटो के दर्शन को फासिस्टों का दर्शन नहीं बनाया जा सकता। प्लेटो के दर्शन को फासिस्टों का दर्शन नहीं बनाया जा सकता। प्लेटो के दर्शन पर यह आरोप नहीं लगाया जा सकता कि प्लेटो फांसीवाद के जनक हैं। ये हो गया प्लेटो फांसीवाद का जनक। मुझे विश्वास है आप इसमें प्लेटो और फांसीवाद में समानताएं और प्लेटो और फांसीवाद में अंतर, इन दोनों को अच्छे से समझ गए होंगे और मूल बात जो हमें समझनी है वो आप अच्छे से समझ चुके होंगे। यस बेटा, okay, thank you very much, thank you very much.